हिंदु धर्म में बसंद पंचमी का विशेश महत्व है इस दिन मा सरस्वती की अराधना करने के साथ काम देब की भी पूचा की जाती है ऐसा कहा जाता है कि ये दिन शादी विवाह करने के लिए शुब होता है विवाह का इंतिजार करने वालों के लिए बसंद पंचमी का दिन शुब रहेगा हर साल बसंद पंचमी पर लागों जोड़े शादी करते हैं कहा जाता है कि बसंद पंचमी के दिन अभूच विवाह के लिए सबसे अच्छा मूरत होता है यानि जिन जोडों के विवाह का कोई शुब मुहरत नहीं निकल पाता वो लोग बसंद पंचमी के दिन बेजीज़क विवाह कर सकते हैं बसंद पंचमी से बसंद रितु की शुरुवात हो जाती है इस साल बसंद पंचमी 14 फरवरी यानि आज पढ़ रही है आज की दिन मा सरस्वती ज्यान की देवी की विदी विधान से पूजा की जाती है बसंद पंचमी का दिन देवी सरस्वती को समर्पित है इस दिन शादी विवाह करना शुब होता है आये जानते हैं कि वसंद पंचमी का दिन शादी के लिए क्यों सबसे उत्तम माना जाता है वसंद पंचमी के दिन विशेश का गया है तो इस दिन वसंद पंचमी के दिन देवी सरसती जी के पूजन के दिन भगवान काम देव तता देवी रती का पूजन होता है यह काम देव वही है जिने भगवान शिव जी महाराज ने अपने नेत्रों से भस्म कर दिया था तथा जो भगवान स्टे क्रिश्ण के पूत्र प्रद्यून के रुप में जन्म लिया था यही काम देव तथा रती हैं जो की प्रेम के देवता कहे गए इनका पूजन करने से ग्रह कलेज दूर होता है तथा पारिवार में प्रेम बना रहता है पती पत्नियों में प्रेम बना रहता है इसलिए प्रेम संबंद चाहने वाले वेक्तियों को यहाँ पर काम देव तथा अभी वसंद पंचवी के दिन पूजन होता है लोकल 18 उजयन से शुभम मर्मट की रिपोर्ट यह वीडियो पंडित आनंद भारतवाज के द्वारा दी गई जानकारी के अधार पर बनाए गई है लोकल 18 इसकी पुष्टी नहीं करता है